नमस्कार टीबी ट्वंटी नूज के इस बुलेटिन में आप सभी दर्सकों का स्वागत है मैं हूँ असोग बर्मा देश वो प्रदेश की तमाम खबरें देखने के बने रही है हमारे साथ अपने डालते हैं खबरों की तरफ ये कन्नोश के हमारे अपने लोग इस बार वल जिताने जा रहे हैं वलकि रिकॉर्ड मतों से एतिहासिक बोर्ट देकर से देश की बड़ी जीतों में शामिल होने जा रहे हैं वैसे तो चोरी में जगड़ा तभी होता है जब बटवारा ठीक से नहीं होता है चोरों में जगड़ा तभी होता है जब चोरी की चीज़ का बटवारा ठीक नहीं हो और हमें तो वो दिन भी याद आ रहे हैं जो लोग कहते थे बादलों की वज़े से रडार से दिखाई नहीं देता है और नाले की पाइप से गैस निकाल करके चाय बनाई जा सकती है आज वही लोग और उनके सहयोगी लोग कह रहे हैं कि जो वेक्सीन निकाल ली है जो वेक्सीन लगवाई है जिनके पास ऐसा घ्यान है तो उन पर ये भी तो घ्यान होगा कि वेक्सीन जो लग गयी हो वेक्सीन कैसे निकाली जाएगी 2024 का चुनाव अंतिम चुनाव है भारती जनता पार्टी अगर गलती से जीत गई तो यह सम्विधान को खतम करेंगे आरक्षन को खतम करेंगे चुनाव को खतम करेंगे अपने वोट को बचाने के लिए इस बार वोट कीजिए और बीजेपी की जमानत जब्त कराने का काम कीजिए इतनी नफरत है भाजपा के मन में इतनी नफरत पाँच साल तक मुख्यमंत्री रहे अखले सियादो जी पाँच साल तक और जब अपना घर खाली किया तो भाजपा के लोगों ने गंगा जल से वो घर धुलने का काम किया इतनी नफरत अभी कुछ दिन पहले कन्नाच के अंदर अखले सियादो जी एक मंदिर में चले गए उस मंदिर को गंगा जल से धुलने का काम किया इतना अपमान करते हो आप इतनी बेज़ती करते हो आप इतनी ग्राय आपके मन में पिछडों के प्रती दलितों के प्रती मैं आप लोगों से निवेदन करने के आया हूँ जो अखलेश यादों का अपमान हुआ अपने वोट की ताकत से उसका बदला ले लेना मैं कहता हूँ कि या तो कन्नोज में गूजेगी अखलेश की गूज नहीं तो सियारे की टाप भाजेगी ऐसे नेता भाजपा के कहर का सिकार लेकिन संदि ना करने वाले और ना जुकने वाले राष्टी नेता आप संसत संजय सिंग जिनका मैं स्वागत अभिनंदन करता है माने सन्या सिंग मंजपरासीन समाजवादी पार्टी के राष्टी अध्यक्ष उत्तर प्रदेश के पूर मुख्यमंत्री और जिनके समर्थन में इतनी बड़ी तादाद में आप लोग एक अठा हुए हैं मानी अखलेश यादो जी मंजपरासीन कॉंग्रेस पार्टी के पूर वध्यक्ष लोकसभा के सांसद जिनोंने चार हजार किलो मीटर की भारत जोडो यात्रा निकाल कर लोगों को जगाने का काम किया राहुल गांधी जी आधनिय प्रमोत तिवारी जी समाजवादी पार्टी के समस्त नेता कॉंग्रेस पार्टी के नेतागर्ण आमादम की गहराईयों से अबिनंदन करता हूँ कि इतनी बड़ी तादाद में मौजूद होकर आपने बताने का काम किया है कि अखलेस यादो जी करनाओस से बहुत बड़ी जीत हासिल करने जा रहा है बहुत बड़ी जीत साथियों और दोस्तों मैं हाद जोड के आप से विंती करने के लिए आया हूँ इसलिए आया हूँ कि राहूल गांदी जीने राम लिला के मैदान में कहा अखलेस यादो जी हर सभा में कह रहे हैं कि ये 2024 का चुनाओ अंतिम चुनाओ है भारती जंता पार्टी अगर गल्ती से जीत गई तो यह संविधान को खतम करेंगे आरक्षण को खतम करेंगे चुनाओ को खतम करेंगे अपने वोट को बचाने के लिए इस बार वोट कीजिए और बीजे पी की जमानत जब्त कराने का काम कीजिए और जब मैं कहरा हूँ कि आरक्षण खतम करेंगे तो इस बात के आधार पर कहरा हूँ कि भागवत जी ने कहा था आरक्षण खतम होना चाहिए मनमोहन वैद्यार SS के नेता कहते है आरक्षन खतम होना चाहिए 1989 में भारती जनता पार्टी ने आरक्षन का विरोथ किया था जब OBC का आरक्षन लागू हुआ था ये लोग समविधान खतम करना चाहते है लल्लू सिंग कहते है या उद्ध्या के प्रत्यासी समविधान खतम करो जोती मिर्दा कहते हैं समविधान खतम करो अरुन गोबिल कहते हैं समविधान खतम करो अनन थेगडे कहते हैं समविधान खतम करो अरे जो बाबा साहिब का समविधान खतम करेगा हम उसकी राजनिती खतम करेंगे ये संकल्प हमको लेना है इतनी नफरत है भाजपा के मन में इतनी नफरत पांच साल तक मुख्यमंत्री रहे अखले सियादो जी पांच साल तक और जब अपना घर खाली किया तो भाजपा के लोगों ने गंगा जल से वो घर धुलने का काम किया इतनी नफरत अभी कुस दिन पहले कन्नाच के अंदर अखलेस यादो जी एक मंदिर में चले गए उस मंदिर को गंगा जल से धुलने का काम किया इतना अपमान करते हो आप, इतनी बेज़ती करते हो आप, इतनी ग्राय आपके मन में पिछणों के प्रती, दलितों के प्रती, मैं आप लोगों से निवेदन करने के आया हूँ जो अखलेस यादो का अपमान हुआ, अपने वोट की ताकत से उसका बदला ले लेना तैयार हो सब लोग, तैयार हो ना, तैयार हो मंदिर का सिलन्यास होता है दलित समाज से आने वाले रास्टपती रामनात कोविजी को नहीं बुलाते मंदिर का उद्गाटन होता है आदिवासी समाज की रास्टपती द्रोपती मुर्मूजी को नहीं बुलाते अपमान करते हो आप दलितों का पिछडों का आदिवासियों का इसलिए अखलेस यादोजी ने आवन किया है PDA मिलकर इस बार भारती जन्ता पार्टी की जमानत जब्त कराने का काम करेंगे तैयार होना सब लोग मोदी जी क्या करें करें 400 पार 400 पार 400 पार हमने का इन चक्रों में मत पढ़ना ये मोदी जी का जुमला है गये थे बंगाल में बोले 200 पार 200 पार 200 पार आई 73 सीट गये जारखंड में बोले 65 पार 65 पार 65 पार आई 23 सीट गये हर्याना में बोले 75 पार 75 पार 75 पार आई 40 सीट गए महारास्टा में, कहले लगे 1.500 पार, 1.500 पार, 1.500 पार आई 105 सीट, गए करनाटक में, कहले लगे 130 पार, 130 पार, 130 पार आई 65 सीट, गए दिल्ली में, कहले लगे 45 पार, 45 पार, 45 पार आई 8 सीट, गए मिजोरम में, कहले लगे 21 पार, 21 पार, 21 पार आई एक सीट अब करें चार सो पार चार सो पार जनता करें तड़ी पार तड़ी पार तड़ी पार तड़ी पार करना है ना राहूल गांदी जी लगातार अडानी अम्बानी के खिलाप बोल रहे थे दस साल में मोदी जी को अडानी अम्बानी का नाम नहीं याद आया चुनाओ मैं अब कह रहे हैं अडानी के खिलाप नहीं बोलते अम्बानी के खिलाप नहीं बोलते अरे मोदी जी जगर आपको टेंपू का नंबर मालूम है तो EDCBI भेजो अडानी अब मानी को गिरिफतार करो करो गिरिफतार उनको करो गिरिफतार इसलिए इस जुम्ले में नहीं फस्ता है अंतिम बात कहके मैं अपनी बात को खतम करूँगा साथियों और दोस्तों अखले सियादो जी ने उत्तर प्रदेश के विकास के जो काम किये उसके फीते आस तक काटे जा रहे हैं उसके फीते आस तक काटे जा रहे हैं इसलिए ये लोग स्कूल नहीं बना सकते अस्पताल नहीं बना सकते सडके नहीं बना सकते बिजली पानी नहीं दे सकते मोधी जी आये थे करोना के टाइम में उन्होंने कहा भाईयों और बहनों गाओं गाओं में कबरिस्तान है तो समसान होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए यह समसान बनाने वाले लोग हैं यह आपके बच्चों को स्कूल अस्पताल नहीं दे सकते हमारे मुखिया अर्विंद केजरिवाल को जेल में डाल दिया मनीस सिसोदिया को जेल में डाल दिया सतेन जैन को जेल में डाल दिया मुझे छे महीने जेल में रखा छे महीने नहीं पूरी जिन्दगी जेल में रखोगे तब भी तुमसे लड़ेंगे और जीतेंगे जैहिन इंकलाब जिंदाबाद समाजवाद जिंदाबाद